Episode की शुरुआत समुद्र से होती है, जिसके अंदर कैप और टोनी को नाइट हॉक की शिप में दिखाया जाता है। नाइट हॉक की शिप में कैप और टोनी नाइट हॉक के अगले मूवमेंट को जानने के लिए डाटा कलेक्ट करने के लिए आए होते हैं। टोनी शिप में बूस्टर लगाता है ताकि अपने आर्क रिएक्टर की मदद से पूरे शिप को वापस स्टार्ट कर सके। टोनी के कहते ही Falcon बूस्टर को टावर के आर्क रिएक्टर से कनेक्ट करता है, पर कनेक्ट होते ही कैप और टोनी का कनेक्शन Falcon से कट जाता है। Falcon तुरंत अपनी टीम को बुलाता और कैप और टोनी को रेस्क्यू करने के लिए निकल जाता है, लेकिन रास्ते में उन पर हमला होता है, लेकिन वो कैप की शील्ड होता है। तभी वहां पर टोनी का हेलमेट लेकर नाइट हॉक पहुंचता और बोलता है सरेंडर करो या खत्म हो जाओ, और हमला करना शुरू करता है। यहाँ पर लड़ाई के बीच में नाइट हॉक बोलता कि पृथ्वी हमें दे दो, जिस पर हॉकाई बोलता हमारे बाप की थोड़ी ना जो हम दे सकते हैं। और ये भी कोई तरीका हुआ भीख मांगने का, भीख ही मांगनी तो जाकर पहले कटोरा लेकर आओ, जिस पर नाइट हॉक बोलता मुझे पता था कि तुम नहीं मानोगे। और नाइट हॉक एवेंजर और स्क्वाड्रन को एक साथ टेलीपोर्ट कर देता है। Thor, एंटमैन, हॉकाई एक बंद फैक्ट्री में पहुंच जाते हैं, जहां पर उनका सामना स्पीड डीमन और डॉक्टर स्पेक्ट्रम से होता है। डॉक्टर स्पेक्ट्रम पूरी फैक्ट्री को भूतिया बना देता है। फिर हमें हाइपियर को दिखाया जाता है जो Hulk से लड़ रहा होता है और जाडा का नताशा सामना करे तो इसके साथ ही सीन शिफ्ट हो जाता है और हमें Falcon को दिखाया जाता है। Falcon बोलता है कि मैं स्टैचू ऑफ लिबर्टी के पास हूँ, तुम सब कहाँ पर हो? नताशा बोलती है संभल कर Falcon, नाइट हॉक दोनों जगहों में से कहीं भी नहीं है। तभी नाइट हॉक Falcon पर हमला करता है। फिर हमें स्पीड डीमन को दिखाया जाता है जो हॉकाई के तीरों का इस्तेमाल करता है, जबकि स्पेक्ट्रम एंटमैन को पकड़कर उसका बुरा सपना सच कर देता है। एंटमैन ने गलती से अपने साथी एंट हबल पे पैर रख दिया था और हबल अब एंटमैन को देखते उस पर हमला कर देता और सीन शिफ्ट होता था। हमें स्पीड डीमन को दिखाया जाता है। स्पीड डीमन Thor के हथौड़े से काफी तेज होता है। तभी Falcon बोलता है कि स्पीड डीमन Thor तुम्हारे हथौड़े से तो तेज हो सकता है लेकिन हवा से नहीं। तभी Thor उस पर हवा का इस्तेमाल करता है जिससे स्पीड डीमन की स्पीड कम हो जाती है और हॉकाई उस पर अपने फॉर्म एरो से अटैक करता है। यहाँ पर एंटमैन को हॉकाई सलाह देता है कि तुम उस एंट को पावर ग्रिड से लड़ा दो। एंटमैन भी वैसा ही करता है जिससे स्पेक्ट्रम बेहोश हो जाता है। फिर हमें नताशा को दिखाया जाता है। नताशा बोलती है मेरा बात क्या मरने के बाद आएगा। Falcon बोलता है ऐसा नहीं है मेरी जान, बस तुम उस जाडा को एक जबरदस्त शॉक दो। जाडा के लोगों पर इलेक्ट्रिसिटी काफी ज्यादा असर करती है। नताशा भी वैसे ही करती है और बात बन जाती है। इसके बाद हमें Hulk को दिखाया जाता है। Hulk को Falcon कहता है एक ही एडवाइस, जितना हो सके उतनी जोर से मारो। फिर हमें Falcon को दिखाया जाता है। Falcon बोलता है नाइट हॉक मुझे ऐसा क्यों लग रहा है कि तुम बस हमारा वक्त बर्बाद कर रहे हो। नाइट हॉक बोलता है इसीलिए तुम मुझे पसंद हो Falcon, और एक बटन दबाता है। Avengers टावर और पूरा न्यूयॉर्क किसी और डायमेंशन में टेलीपोर्ट होने वाला होता है, लेकिन तभी नाइट हॉक फिर से हमला करता है, Falcon के पर छीन लेता है। इसके बाद हमें Avengers के दूसरी टीम्स को दिखाया जाता है जो अब स्क्वाड्रन सुप्रीम के एक एक मेंबर से हारने लगती है, पर Falcon नाइट हॉक पर हमला करके उसका टेलीपोर्टर बीम छीन लेता है और सबसे पहले Hulk को वहां पर बुलाता और फिर बाकी टीम मेंबर्स को, लेकिन तभी वहां पर स्क्वाड्रन सुप्रीम भी पहुंच जाती है और Avengers स्क्वाड्रन सुप्रीम फिर से लड़ने लगता है। Falcon बोलता है इसके लिए टाइम नहीं। Falcon बोलता तरीका बदलना होगा और ज्यादा को Thor से लड़ाकर उसे हराता है, जबकि Falcon Hulk को अपने पर देता है जिससे डीमन हारता है। एंटमैन पिम पार्टिकल से हाइपियर को छोटा कर देता है और Thor को शॉट लगाने देता है, जबकि डॉक्टर स्पेक्ट्रम को शील्ड से निपटा दिया जाता है। जिसके बाद Thor टावर के फोर्स फ़ील्ड के अंदर एक छेद बना था। यहाँ पर एंटमैन Falcon को छोटा करता और Falcon टावर में जाकर जार्विस से बोलता है कि सारी एनर्जी स्पेस की तरफ़ मोड़ दो, इससे पहले कि टावर के साथ पूरा न्यूयॉर्क किसी और जगह टेलीपोर्ट हो जाए। जार्विस ठीक वैसा ही करता है, लेकिन सारी एनर्जी समुद्र के अंदर चली जाती है। Falcon बोलता है, मैं समझ गया, ये तुम्हारी चाल थी नाइट हॉक अपने स्पेसशिप को वापस बाहर निकालने की। पर तभी उन्हें एक अनजान मैसेज मिलता है जो कैप का होता है।
Falcon
बोलता टोनी और कैप नाइट हॉक के स्पेसशिप में अभी भी ज़िंदा है। Thor हम कैप और टोनी को बचाएँगे, तब तक तुम इन स्क्वाड्रन सुप्रीम से निपटो। और Thor को छोड़कर सभी नाइट हॉक के स्पेसशिप में चले जाते हैं। नाइट हॉक बोलता कि हम पहले भी एक प्लांट तबाह कर चुके हैं और अभी भी कर सकते हैं। वो लोग Thor पर मिलकर हमला करते हैं। Thor उनसे ही अकेले ही ज़बरदस्त कर देता और बोलता, भिखारियों, अगर दम हो तो करके दिखाओ।
फिर Falcon की टीम
को दिखाया जाता है जिन्हें टोनी और कैप मिल गए होते हैं। Falcon जब नाइट हॉक का कंप्यूटर चेक करता है तो उसे पता चलता है कि इस स्पेसशिप में ऐसी कोई चीज़ है जिसे ज़बरदस्त एनर्जी की ज़रूरत है। और ये स्पेसशिप पृथ्वी को तबाह नहीं कर रहा, बल्कि उसकी एनर्जी खींच रहा है।
तभी
दीवार तोड़कर स्क्वाड्रन सुप्रीम का अगला मेंबर न्यूक वहाँ पर पहुँचता है। न्यूक बोलता है, मुझे पता था कि नाइट हॉक मुझे जगाने के अपने प्लान में ज़रूर कामयाब होगा। और इतना कहते Avengers पर हमला करता है, लेकिन तभी Thor Avengers को बचाने के लिए हथौड़ा भेजता है, लेकिन न्यूक पूरे स्पेसशिप को तबाह कर कर वहाँ पहुँच जाता है। Thor को भी स्क्वाड्रन ने हरा दिया होता है। न्यूक बोलता है कि मैं स्पेसशिप में कितने समय तक कैद था। नाइट हॉक बोलता ज़्यादा समय के लिए नहीं दोस्त, और वो पूरी दुनिया में ब्रॉडकास्ट के थ्रू बता देता कि Avengers मारे गए और Thor को हमने हरा दिया है। और अब इस ग्रह के हम मालिक है। इसके साथ ही हमें Thor का हथौड़ा दिखाया जाता है, जिसपे सभी Avengers ज़िंदा होते हैं, क्योंकि एंटमैन ने सभी को सही समय पर छोटा कर दिया होता है। एंटमैन बोलता चलो दुनिया को बता दिया जाए कि हम अभी ज़िंदा है, जिस पर क्या बोलते हैं नहीं।
नाइट हॉक को इस गलत फहमी में रहने दो कि वो जीत चुका है।
अब स्क्वाड्रन वही सोचेगा जो हम चाहेंगे। और दोस्तों, इसके साथ ही एपिसोड ये पे खत्म हो जाता है। आपको ये एपिसोड कैसा लगा ज़रूर बताएँ। पिछले एपिसोड के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएँगे, तो आप उन्हें भी जाकर देख सकते हैं। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching and sayonara.